इसे पहले हमारा बहुत कुछ हो चुका है आप प्लेलिस्ट में जाकर सिंपल देख सकते हूं तो चलिए पहला टॉपिक डिस्ट करते हैं कि एट्मोस्वेर होता क्या है देखिए जो हमारा अर्थ बटा हुआ है हैabbit opposite ने अपना फीन बटा हुआ सिसे यहां पर यहां पीज़ार होाव लिट्र स्लिग सफियर हुआ हो एट्मोस्वेर होता है जो डिवा करेक्सन होता हैं गामिक ने संहोता है उफकम इंड्मोस्वेर बलते हैं मिलते हैं ताकि जीवन संभव हो सके उसको हम बोलते हैं दायोस्वेर, क्लियर, तो सबसे तहले हम अगर बात करें इट्मोस्वेर की, तो इट्मोस्वेर एक इन्वेलफ है, एर का इन्वेलफ है, जो कि अर्थ के चारो तरफ फैला हुआ है, आर्थ के चारो तरफ फैला हुआ है, जाजार किलोमेटर तक extended है लेकिन अधिक तर जो एर है हमसे मात्र 32 किलोमेटर दूरी तक है उसके उपर नहीं मिलेगा आपको मतलब बिल्कुल माइन्यूट पोजिन मिलेगा लग जितने एर पूरे एट्मोस्फेर में है उसका 99 परशन तो अर्मोस्ट बत्रीश किलोमेटर के इसको कोन रकता है ? एतमोस्फेर को हैंड कफजे में रखता है अर्थ का अर्थ का ग्रेविटेशन फ और ऑट का ग्रेविटेशनल फोर्स तो और का ग्रेविटेशनल फ लेकिन ऐसा नहीं है उसको मजा भी कवार्ट से इस बदान के किलो slippy अगर आशना आप उगर को अथ अगर ऐसा कुछ नहीं रहता अगर gravitation force का कुछ लूचा नहीं रहता तो atmosphere अगर ऐसा रहता कि और इसके gravitational force का कोई impact ही नहीं है तो क्या होता अगर यहां पर कभी कभी ऐसा होता हम अगर यहां पर कूद दोते जसे इसे मलों हम jump करते और मिल्या। हम और मूरम और मूरम तो सबस्तुन करना आ residents सबसे जादे आपको मिलेगा नाइट्रोजन नाइट्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट है लिविंग विंग के लिए उसके लिए ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट है 21% दो गयसी ऐसा है जो कि 99% के आसपास है इसके अलाबी जे थर्ड नमबर पर आता है औरगन फूर्थ नमबर प परणियम ओजोन और हाइड्रोजन से मिलते हैं कार्बन डाइकसईड बहुत स्मॉल क्वांटिटी में मिलता है लेकिन लेकिन क्या है कार्बन डाइकसईड का जो पर्षिंटेज अगर थोरा भी इंक्रीज ये डिक्रीज होता तो हमें पता चलने लगता है क्योंकि यह कार् बंडाइकसई प्रेजेंट इन स्मॉल क्वांटिटी ओके इट इंपॉर्टेंट कंस्टुट्वेंट अफ एयर बिकॉज इज अबिलीटी तो एबजॉर्ब हीट हां ठीक है मतलब यह क्या करता है हीट को एबजॉर्ब करता है इसलिए हमारे एट्मोस्पेर को गरम रखता करता है अगर कोई मांगो सब्स तरम सान यहां से अपना लाइट से सोलर एडियेशन अगर यहां पर कोई घ्रीन हाउस दर्शाल्र डेकेसद नहीं होता तो सलब हैडियेशन और अब नेक्स्ट बात करते वाटर वेपर की वाटर वेपर इंग ऑ और एक और चीज़ बताबें, कि atmosphere जो गर्म होता है, वो solar radiation की बजह से नहीं होता है, solar radiation की बजह से नहीं होता है, वो गर्म होता है् टेरिस्रीयल रेडियेशन के बज़ज़ें, बहुती को डो रेडियेशन हनाम, समझ लेते aномատ, सोलर रेडियेशन का मतला होता है सन से जो लाइट आया सन से लाइट जब आता है वो सौर्ट वेव का होता है उससे ओ इट्मोस्फेर के लिए ट्रांस्पेरेंट होता है इट्मोस्फेर सोलर रेडियेशन के लिए ट्रांस्पेरेंट होता है इट्मोस्फेर उसको सिंपल तेरिस्ट्रियल रेडिशन लॉंग वहता है और यह जब एट्मोस्फेर से ठकराएगा ना तो इत्मोस्फेर का ग्रीन हाउस के जैसे कारबन ऐसे कारबन डायक्साइड यह सब क्या करेगा इसको अब्जॉर्ब कर लेगा और फिर से रेफलेक्ट करेगा इसके कारण ही एट् वाटर वेपर की वाटर वेपर नाम से पता चलता है कि वाटर में कुछ क्वांटिटि, joe, withdrawn. में कुछ quantity water का इसको तो water vapor करते है कि water present in air ऐसे बात होती है तो water vapor सबसे significant component है क्योंकि water vapor से ही तो बादल बनता है फिर बारिस होती है important है weather को बहुत ज़्यादा ये बदलता है weather पे बहुत ज़्यादा इंपाक्ट डालता है और इसकी quantity vary करती रहती है जैसे 0-4% तक मालो ये इतना volume है air इसमें अगर 4% water हो तो इसको बलने 4%, 0% मतलब यहाँ water ही नहीं यानि water vapor है ही नहीं water vapor किसका source है cloud का precipitation का precipitation के बहुत सारे type होते हैं जैसे rainfall, hail storm में सब होते है प्रेसिपिटेशन के टाइप वाटर वेपल लाइक कारवन डायक साइकल होते है उसी तरफ हाइडरोलोजिकल साइकल होते है उसी तरफ हाइडरोलोजिकल साइकल होते है मतलब जमीन पे मालो पानी है जमीन का पानी क्या होता है जमीन पे पानी है पानी को sunlight क्या करता है अब्जॉर्प कर लेता है उपर ले जाता है तब तक उपर जाता रहता है जब तक उपर जाता है तो मतलब पानी को पहले क्या करता है यहां से पानी गया है पानी को पहले convert कर दिया, convert कर दिया, liquid को gas में convert किया, उपर ले गया, उपर ले जाने के बाद है, gas क्या करता है, फिर से liquid में convert हो जाता है, liquid, इस process को हम बोलते है, condensation, convert हो गया, कब convert होता है, जब यहां का temperature, जब इस gas का temperature, इस surrounding के temperature के equal हो जाता है, या या हो सकता है कम हो जाता है clear है ना मतलब surrounding के temperature के बराबर हो गया ने gas का temperature क्योंकि gas गरम है तो उपर ही जाएगा ना वाई जब तक gas गरम रहेगा तब तक उपर जाएगा क्योंकि जो गरम चीज़ हलका होता है हलका चीज़ तो उपर जाएगा ने वाई लेकिन जैसे ही गैस का टेंपरेचर इस सरांडिंग तेंपरेचर की एक्वल होगा गैस रुख जाएगा उसके घास धीरे धीरे लिक्विड ड्रॉपलेट में कनवर्ट होगे उसके बादे फिर बारिस कर देगा रेंफॉल कर देगा तो इसको है घ्रोलोजिकल यहां तक यहां हम यहां जो यह जो यह जा रहा है उसमें वाटर ड्रॉब ले स्केडों हें डिस्ट क्या करता है डिस्ट करताектор 25 minute बाइय देखो यहलो यहां चूब मेंária लेते हैं चूब कर लेक हैं लेडियं कुछ आपको क्या लगता है आप veces um f एक फॉर्म में ऐसे ऐसे रेडियेशन भी यहां पर एक ड्रॉप एक डस्ट है तो इसको बलेंगे डस्ट पार्टिकल को बलेंगे कि वो हीट बैलेंस को मैनेज करके रखता है क्लियर हैं दस्ट जो क्या करता है यहीं इनकमिंग शोल्य रेडियेशन आने से रोकता है क्लियर दपॉलिटेड पार्टिकल प्रेजेंट इन एयर नॉट वल्ली एब्जॉर्ड लार्जर अमांट ऑफ इंसलेशन बट अलसो ग्रेटली यह बात है कि डैस्ट परिकल क्या होती पॉल्यूट में जीर से महलो आपने ऐखने कोयला जला दिया holding अब कोईट आज चोटा चोटा जन लेक बद्स तर वहारे नाग में जब बहुन हना है अगर जाएगा अगर उपर चले जाएगा तो क्या करेगा solar radiation को तो रोक़ा ही रोकेगा यह रोकेगा लेकिन sun से जो radiation गलती से धर्ती पर जो जो आ गया मतलब जितना आया उसका एक पार्ट फिर से उपर जाएगा तो यहां पे भी तो particle हो रोकेगा ही न तो particle दो चीज करता है solar radiation को भी रोकता है और terrestrial radiation को भी रोकता है कोई problem ही dust in the atmosphere contribute to red and orange color of sunrise and sunset क्योंकि reflection के कारण होते हैं clear अब बात करते हैं layer कितने होते हैं atmosphere क्योंकि हमने देखा atmosphere में हर जगा same as gas नहीं होती same जगा same gases नहीं होती तो इस basis में हम categorize करते है temperature के basis पे और देखते हैं कहाँ पे ज़्यादा gas है इस basis में हम atmosphere को 5 बात में divide करते हैं देखो यह बात divide करने वाला है सबसे पहले आता है troposphere जहां पर बहुत ज़्यादा gases होती है जहां पर clouds होती है उसके बात करते है stratosphere उसके बात करते है major sphere thermosphere इसके ऊपर एक जोड़ स्पेर है clear है तो यहां से जैसे जितना हम ऊपर जाते हैं ऊपर जाते हैं तो इस फेर में क्या होता है देखो यहां मालो temperature 20 degrees Celsius हमारे जमीन पर मालो जाम पर लेते हैं तो जैसे ही हम major sphere troposphere के top पर जाएंगे तो हमारा temperature क्या होड़ा है डिक्रीज हो रहा है अब देख रहे हो temperature zero temperature minus 58 degrees Celsius के आसपास हो जा रहा है अभी तो हमारे पास 20 degrees Celsius है अर्थ पे लेकिन जैसे ही वहां पर पहुंचेंगे तो minus 58 degrees Celsius पर आजाए कहां पर ट्रोपो स्फेर के top पर ट्रोपो स्फेर के top को क्या बोलते हैं ट्रोपो पॉच्छ के बतला जहां पर ट्रोपो स्फेर खत्म हो गया अब stratosphere सुरू हो गया stratosphere में starting में तो temperature कोई पर कोई तर्क नहीं परेगा height पर जाते रहेंगे होने लगता है इसके बाद फिर से टेंपरेश होने लगता है और कीज होता ही रहता है तो हम 46 करते हैं फिर आपको अंतों दूए Smith कि परोपोएश्पेयर क्या होता है पहला लेर है तो हमें कोई बिक्त नहीं इसका हाइट 18 किलोमेटर तक होतब एक्द्टर पे और आठथ पोल। कोई डावट ही नहीं आपको होना चाहिए यह मानलो एक्वेटर है यह यहां पर जादा हाइट तर गैसे होगी यहां पर पोल पर कम हाइट पर गैसुआ जैसे इसका ग्राफ अगर बनाए तो कुछ ऐसे होगा कि अगर ग्राफ ऐसे बनाने का ट्राइ करें तो बहुत वुरी हैंड राइटिंग है अच्छा नहीं इसलिए इसलिए नहीं बनत पाता अच्छा से तो यह 18 किलमेटर यह 8 किलमेटर जाधा होते हैं जाधा यह जाधा होते हैं दर आप यह जाधा ऑफाल सिद्ध होते हैं आप अधमशी होती है था बिइस सब्सीयो और आम आपंधि यह कुल में नहीं जाता है पिसलिए गालच का इंश्या चावस्ट होटा है density क्या होता है मैं आपको बताता हूं density का मतलब होता है mass upon volume mass upon volume जैसे देखो मालो यह बात करें हम mass and volume एक example लेते हैं दो घर है सब बरावर बरावर घर है दो रूम है बस इसमें आपने एक केजी एर रख दिया पूरे मिल जाएगा लेकिन इसमें आपने रखा दो केजी एर यह भी पूरे मिल जाएगा लेकिन यह बला जो room b है वो ज्यादा इसमें ज्यादा गया ? यानि इसमें mass ज्यादा गया मास है दो kg इसमें mass है 1 implied लेकिन volume का सेंच है तो room a डमा तैसे, room b का density Department ad ज्यादा होगा धार选य लाम moleध्य होता है लेकिन मास इसमें दो गुना है तो इसकी देंसिटी ज्यादा होती सेम यही बात करते हैं अगर देखो हमने बोल दिया कि सन देखो जैसे एक्जामपल लेते हैं जैसे अर्थ है जैसे मान लो समझ गया नम देंसिटी समझे न आप आगे मैं आपको कुछ और समझाता हूँ मालो यह है अर्थ देखो यह है अर्थ यहां पे एर ज्यादा है यहां पे थोड़ा कम है तो यहां से सोलर रेडियेशन आया टेरिस्ट्रियल रेडियेशन ज्यादा अब्जॉर्ब करेंगा ज्यादा अब्जॉर्ब करेंगा ज्यादा गरम होगा कम अब्जॉर्ब करेंगा कम गरम होगा तो ज्यादा टेंपरेचर यहां कम टेंपरेचर ज़या गैस अब्जोर्ड एब्जोर्ड तभी न कर गया जब वहां पर गैस होगा यहां पर गैस ही कम है तो अब्जोर्बेशन भी तो कम ही होगा करन है सिंस मोस्ट आफभ दी को 95 तो सिसा सिर्फ फ्ट ट्रॉप अपर यहीं होता है तो जल्स अबी कशा कर दॉड्याएगा प्रेंजिता क्यां। एक एक है Kyle के साथ टेंप्रेचर डिक्रीज होते जाती एक एक ऐसा समय आताई जब तिमपरेचर डिक्रीज होना रुक जाता है इसके बाद देखども कि यहां पर यहां पर इप्रिचे materi जहों आ रुखिश की अब हिव्या चौण हो गयर है यहां तक सब्सक्राइब मक्रीन कर दो ओड निया क्ना कि थेchnला होगा है तुरम भी हमइब सीविभेटा सच्राइब बन दों दोह मोगतोंड सब्सक्राइब कि भाई अब temperature decrease होना बंद हो गया इसका जो extension है वो ट्रोपोपोट से लेके ट्रोपोट से लेके 50 किलोमेटर तक है इसको 50 किलोमेटर है 50 किलोमेटर ट्रोपोपोट से लेके इसमें एक ची इंपॉर्टन है इसमें ओजोन लेयर है वही वाला जो यूवी रेज को संका यूवी रेज जो है उसको रोकता है यहां पर पहले स्टार्टिंग में क्या होता है स्टार्टिंग में टेंप्रेचर इंते कॉंस्टेंट है मैंने बता है इस पीछ जा रहा है तो यहां तक तो यहां तक तो temperature increase हो रहा है देखो यहां तक तो temperature sorry constant हो रहा लेकिन बाद में increase हो रहा है क्योंकि इस ozone layer में UV rays का absorption होने लगा है तो इस ट्रेट व इस पर के बार में डिसक्स करते है ozone layer यहां पर है यह temperature इसका slowly increase होने लगता है यह बहुत रेर क्लाउड है और भाई larger jet planes और यहीं उगाए जाते हैं क्योंकि भाई obviously जहां पर वेजर पैटन बार बार चिल्जा रहा आपको उराने में अरप्लेन के उराने में प्राब्लम होगा उसके बाद इस ट्रेट व पहुज आते हैं जहां पर क्या इस अगिन सबढ़त बार पाई शेत谢 में उ आत है यह रहाल सुन्हाहत थर्माइं उसके कैसे उसके एक सर्ण पहुज नाम याद्षा Attश के इंपौर इस इस में टेम्प्रेचर राइज कर जाता है ड्रामेटिकली और 400 से डिगरी सेल्शेस से पहुँच जाता है यहां पर this temperature increase due to the fact that gas molecule in this layer observe the x-rays and ultraviolet radiation, देखो, sun बहुत सारे radiation बेचती है, x-rays, gamma-rays, uv-rays, visual-rays, इतना सारे बेचती है, लेकिन यह लेयर क्या करता है, uv-rays and x-rays, है तो sun का ही rays इसको observe कर लेता है, जैसे absorb करेगा तो sun, वहां का atmosphere गर्म तो हो गया ही होगा, यहां इसके कारण क्या होता है, जैसे ही आपको example simple लेते हैं, यह एक है, बॉल किसी भी चीज़ का, जब इसको गर्म करोगे ना, गर्म करोगे तो क्या होगा है, ब्रेक अफ होगा इसमें, ब्रेक अफ होगा, टूटने लगता है, टूटता है किस कारण, positive और negative चार्ज पार्टिकल साने लगते हैं, positive, obviously कोई na अगर मालने सिंपल है, अगर तूटेगा, तो na प्लस होता है और cl माइनस होता है, तो एसे ही ना, यह ऐसे ही तूटता है, positive और negative चार्ज पार्टिकल में तूटता है, तो thus this layer is known as ionosphere, क्योंकि आपको यहाँ पर ions देखने को में लगता है, चाहे हो positive ion हो या negative ions हो, उसको तो ions ही बोलते हैं, इसके करण क्या होता है, जो electric charge particle होते हैं, वो thermosphere में, वो reflect करते हैं radio wave को, जैसे earth से हमने कुछ radio wave दे जा, यहाँ पर particles है, particles क्या करते हैं, इसको reflector, जैसे ह होता है, यह है radio station, यह है हमादा घर, आपके घर पे थोड़ी सुनाने हो, direct ऐसे थोड़ी सुनाने होगा, इसका wave जाता है, thermosphere यहाँ से reflect होके सब के घर पे पहुंचता है, clear, ऐसे होता है, ऐसे process काम करता है, dielectrically charged particle molecules of the thermosphere, reflect radio wave, simple पूच सकता है, कि radio wave का reflection जो होता हो, किस sphere में होता है, thus this layer helps in long distance communication, clear है, thermosphere also protect us from the meteoros and the obsolution, भाई, इतना जादा temperature है, कुछ भी आएगा भाई, उपर ही पिगला देगा, तो इसलिए ना जो meteoros, या बहुत सारे जो गिरते रहते हैं, अर्थ के गिरने वाले होते हैं, लेकिन तहले ही उसको गला दिया जाते है, मतला अगर बह पाद देता है, छोटा सा बचेगा, लेकिन अगर कोई छोटा है, तो उपर ही जला दिया जाए, अब यह तो common sense से पता चला ही सकते हो, उसके बाद में है, एक जोशपेर, एक जोशपेर के ऊपर होता है, और एक जोशपेर जो थर्मोशपेर के 960 मीटर के बाद होता है, और इन्टर प्लेनेटर समझते हो ना, कि एक ऐसा जगा है, जहां पे दोनों प्लैनेट जगरा करें, कि मेरा एसपेर है, यह मेरा एसपेर है, तो एक जोशपेर वहां तो जैसे हमालों यह है, हमारे अर्थ के बाद है, वीनस, यह अर्थ वीनस, यह पॉइंट ऐसा होगा, कि य यह इसका ऑग्जोस्पर है यह इसका ऑग्जोस पेयर है, यह पोट्ट डाव्ट कर दोनों को करता है , यह मेरा जगह कि यहां से रहा के बीच चलीगा और यहांनि सब से अगर गर्मबाला बात करें तो, थर्मोपेरी है इस लेयर, contents, wallet, traces of gas, मतलब यहाँ पर gas रेयर ही मिलेगी, आपको mainly gas हो मिलेगी, hydrogen, helium अगरा मिलेगी, यहाँ पर oxygen, nitrogen, organics हो बहुत रेयर मिलेगी, अब question होता है, कि sun कैसे energy इतना create कर पाता है, कि हमें इतना energy दे रेता, कि कैसे, ऐसा कैसे होता है, वाई एक चीज़ दो process आपको बताता हूं मैं लेपहले, एक होता है fusion, एक होता fusion, क्लियर, कोई problem नहीं है, दो चीज़ है, fusion का मतलब है, दो चोटा चोटा पार्टिकल, भाई, जूर के fuse हो गया है, एक साथ मिल गा, इसका fusion, fusion का मतलब break up हुआ, जैसे बहुत बारा पार्टिकल है, यह break करके दो बना है, फ fusion के लिए जरूरी है कि वो पार्टिकल बहुत बरा होना चाहिए, fusion के लिए मतलब है, छोटे-छोटे पार्टिकल उसका जोड़ते जाओ, जोड़ते जाओ, एक छी मैं आपको साथ साथ बता दूं, कि fusion जादा पावरफुल होता है, fusion से जो energy release होता है, वो बहुत जादा पा पास दो energy मातर है, एक है hydrogen और एक है helium, hydrogen sun के पास है 3 is to 1 है, hydrogen है, 75% है hydrogen, helium है 25%, क्लियर रहा है, core of the sun, sun के जो core है, वो गिगनेटिक नुकलियर, गाइगनेटिक नुकलियर रियक्टर, गाइगनेटिक होता है बहुत बढ़ा, एक नुकलियर रियक्टर की तरह काम करता है, उसक काम बस यह है, कि hydrogen को helium में convert करना है, भाई कैसे करेगा, hydrogen का atomic number one होता है, helium का atomic number two होता है, तो one or one मिलके एक hydrogen और एक होगर hydrogen मिलके helium बना देगाना, तो इसके में कौन सा प्रोसेस हो ला है, fusion, दोप मिल रहा है, fuse, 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 fuse हो रहा है, इन इस प्रोसेस नुकलियर fusion होता है, the sun released tremendous amount of energy in all direction, क्योंकि भाई, एक hydrogen थो यह, करोरो अर्वो hydrogen है, तो इधर भी हो रहा है, इधर भी हो रहा है, हर जगा fusion होता है, मतलब करोरो hydrogen एक साथ fuse कर रहा है, तो इनर्जी तो सारे प्लानेट पर पहुंचाएगा, the sun radiates energy, इसमें क्या होता है, heat भी होता है, इतना जाद होता है, अगर कम energy होता है, तो इस light होता है, लेकिन इतना जाद होता है, heat भी मिल जाता है, light भी मिलता है, वह भी सब ही direction है, because of its small size in relation to the sun, earth interprets only a small, भाई, अगर माल लो, यहां से पूरा light आ रहा है, आप इतना छोटा हो, ऐसा थोरी आप sub light लगा हो, भाई, कुछ बज आप एक दो प sun को, sun के पास कोई और उपाय, अर्थ के पास कोई और उपाय है, solar radiation अगरा primary source of heat and light, अब क्या होता है, insulation क्या होता है, मैं बता चुपा है, incoming solar radiation, solar radiation होते हैं, एक terrestrial radiation होते हैं, कि जितना, मालो, यह आया उपर, इसको बलते है, incoming, incoming आया, solar, दो याद हैं, I am saying, incoming, solar, essence, radiation, the incoming solar radiation, energy intercepted by earth, is known as insulation, मतलब, जितना energy, energy तो sun बहुत मेंज़ा, आप कितना ले रहा हो, यह होगा, insulation, It is received in the form of short wave, ध्याम देना, दो type की wavelength होती है, short wave, एक long wave, जो short wave होती है, जैसे solar radiation होती है, short wave, लेकिन जो terrestrial radiation होती है, वो long wave होती है, ध्याम रखना, क्योंकि ऐसे minute detail से भी question पू सकता है, अब sun के पास energy आगया, अर्थ छोड़े, अपने पास फोड़ी रखेगा, आर्थ इसको reflect भी करता है, space में, इसको बज़े टेरिश्चेल radiation, clear, अब दो छोटा छोटा term है, इसको बस differentiate करना है, weather and climate, weather क्या होता है, कि atmosphere का description, कि किसी particular time में कैसा atmosphere है, कि उसमें बारिश कैसी हो रही है, अब जैसे मालो, अभी की बात करें, अभी बारिश हो रही है, तो इसको हम बोले हैं, हमारा weather ऐसा की बारिश हो रही है, लेकिन हम ऐसा नहीं बोल सकते कि हमारा climate है, climate एक composite picture होता है 30-35 साल का, जैसे example लेते हैं, कि कोई area में बर्फ है, कोई area में पोल्स area है, पोल एरिया में हमेसा बर्फ होता है, तो उसका climate ही है polar वाला, यानि वहाँ पे हमेसा बर्फ रहेगी, तो हमें एक-दो दिन से थोरी बाता चला है, बहुत सालों में हमने देखा है, तो हमें लागा है हाँ, वहाँ तो ऐसे ही होगी, अब चेंज नहीं होगा, तो climate है composite and integrated picture हो, है weather condition का, बस weather को हमने average निकाले है, सब को add करके देखा हाँ, ऐसा ही होगा, ऐसे ही तो हम हर दिन का जैसे monsoon को predict करते हैं, और भी चीज़ा होती ही, लेकिन इस method से भी हम predict करते हैं, climate data क्या होता है, तीज साल पर लेते हैं और defined by WMA, World Metrological Department, clear, अब बात करते हैं, एक atmospheric pressure है, बस वो एक मिले पर, एक topic इसमें छूटिया है, मैंने डाला नहीं है, एक topic का नाम है, इसमें humidity, humidity, humidity मैं आपको next video में जब भी करा हूँ, वाना wind वाला chapter, तो उसमें सबसे पहला topic हम humidity करा ही देंगे, और उसके बाद हम discuss करेंगे बाखे topic, clear, तो यहाँ पर मैं इसको pressure को करा देंगा हम, जो pressure के पहले, एक topic छूट किया है, तो आप बस ध्यान लखिएगा, बस humidity एक छोटा से topic है, इसमें humidity क्या होती, humidity, capacity, saturated air, dew point, कुछ point है, और humidity के team types होती होती हो, बस discuss करेंगे, मतलब पांच minute का हमारे class extra, उसमें करेंगे, क्योंकि इसमें लेना भूल गया, रखना भूल गया, और यार नहीं कहां पर हो, clear, तो अब देखो pressure क्या होता है, atmospheric pressure, नॉर्मल pressure का अगर हम definition देखें, तो force per unit area होता है, कि जैसे मालो example लेते हैं, यहाँ पे एक table है, यहाँ पे आप धक्ता लाए रहे हो अपने हार से, तो force लगा रहे हो, इसने area में इसको बलते हैं pressure, force per unit area, और एक और चीज़ याद लगते हैं, force हमेंसा normal direction, हमेंसा 90 degree से लगत लगते हैं, तो अब question होता है कि इसको measure किसी से करते है, mercury barometer होती है, वो एक standard instrument है, और भी instrument है, लेकिन standard instrument है, mercury barometer, जिसे atmospheric pressure measure करते हैं, pressure को express कैसे करते हैं, centimeter और inches of mercury में, a true measure of the height of mercury, clear, तो देखो न, वो ऐसे देखते हैं कि जो barometer है न, उसमें कैसे change हो रहा है, जैसे barometer ऐसे हो र यहाँ पर, जैसे यहाँ पर, अभी rating यहाँ पर, जैसे यहाँ होता है, कि जैसे मालो एक, एक कोई thermometer है, normal thermometer है, भाई अभी इतना है, 99, उपर जा थरा 90, 100, 101, ऐसे नहीं ही हम करते हैं, तो same, इसमें भी क्या किसे करते है, centimeter और inches आपको दिखाता है, कि वो, जो equipment है, उसमें centimeter ऊचा हो गया, centimeter नीचा हो गया, इसे बात होती है, standard sea level pressure है, 26 cm, जैसे एक, normal example लेते हैं, आपका एक equipment है, जो barometer है, उसको अगर sea level के पास ले जाओगे, तो उस पे rating कितना देखाएगा, 76 cm rating दिखाएगा, clear है, समझ गे, जितना ऊपर जाते जाओगे, उसना rating कम जिखाते जा metrologist is millivar, metrologist कौन सा unit करते है, millivar, one war को हम divide करते है, 1000 millivar में तो पता है, one war equal to 1000 millivar, millivar are now known as hectopascal, clear है, hectopascal, कुछ और pressure measuring institute है, instrument है, mercurial barometer, जिसको eneroid barometer, altimeter और altitude barometer, barograph, जो को automatic recording करता है, eneroid barometer को, micro barometer, micro varo, vargiograph, obviously बहुत सारा तो आप simple याद करते हैं, जब ही आएगा तो simple pressure, one atmospheric pressure, ये unit आप याद रखो, ये conversion भी याद रखो, कि one atmospheric pressure, जो कि, क्यूंकि जो इसमें होता है, उसमें mercury होता है, इसके हम महलते हैं, 76 cm of mercury, equal to 760 m of hj, mm of hg, mercury ही है, equal to 1013.25 mv, simple है ध्यान लगना, बस इस conversion को, clear है, नेक्स्ट वीडियो में मेरा पहला वीडियो, पहला topic आगा, humidity, उसके winds, discuss करेंगे, trade winds, westerlies, क्यूंकि ये जो figure है, वो उससे ही related है, winds से ही related है, clear है, तो जो आज का, जो topic है, क्यूंकि अभी मैं pressure का वाला समझा भी दूँगा, तो कोई फायदा नहीं होगा, क्यूंकि pressure मैं सम समझाना, फिर से समझाना होगा, तो फिर से एक ही साथ मैं pressure समझागा, वेड समझागा, तो दोनों एक साथ, अगर समझाओ नहीं है, तो आपको बढ़ी समझाना जागा, तो winds, trade winds, westerlies, westerlies, उसका jet strength discuss करेंगे, monsoon wind, local wind, ये सा discuss करेंगे, clear है, चलिए, thank you, और एक और ची मैं मैं आपको एक information दे देता हूँ, कि next एक से दो दिन में आपको, क्योंकि medieval history खतम होने वाला है, तो political science, जो polity है इसमें, और उसके अलावे, अभी physics, दो आने लाएगे आपको, जोग्रफी तो चली रहा है हमारा, चले, thank you, thank you so much.